हेलो दोस्तों, Notify Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2024-25 के बारे में। फ्रेंड, अगर आप लोग फ्रेश या फिर रिन्यू के कैंडिडेट होंगे, किसी भी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, किसी भी कोर्स में आप लोग जो है अपना एडमिशन कराए होंगे, ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कमेंट किए थे कि क्या सर जनरल वाले छात्रों का जो ऑटो लॉक है ये मान्य होने वाला है, इसके बारे में आपको हम बताने वाले हैं। और यहाँ पे रिन्यू वाले छात्रों को क्या क्या डॉक्यूमेंट जो है कॉलेज में सबमिट कराना होगा, इसके बारे में भी आपको बताने वाले हैं। और बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो ये भी कमेंट कर रहे हैं कि सर हम जब अपना फाइनल प्रिंट आउट निकाल रहे हैं तो हमारा फोटो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, तो क्या हम लोग जो है अपनी हार्ड कॉपी को कॉलेज में सबमिट करा सकते हैं या फिर नहीं करा सकते हैं। बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो रिन्यूअल वाले हैं जिनका आय प्रमाण पत्र या फिर जाय पर, मतलब जो जाति प्रमाण पत्र है ये एक्सपायर्ड हो चुका है या फिर होने वाला है, उसको लेकर छात्र बहुत ज्यादा परेशान है कि क्या हम अपने यहाँ पे फॉर्म में आय या फिर जाति प्रमाण पत्र नए सिरे से लगा सकते हैं। यहाँ पे जो है आय और जाति प्रमाण पत्र को लेकर जो भी आप लोग का डाउट है इस वीडियो में आपको जो है क्लियर कर दिया जाएगा। यहाँ पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो में आपको मिलने वाला है। आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग जो है अपने होम स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, मेरे पास एक रिन्यूअल छात्र का फाइनल प्रिंट है और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे अभी यहाँ पे जो है फोटो शो नहीं कर रहा, ठीक है ना। अब बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो कंफ्यूजन में है कि हमारा फोटो जो है यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, तो क्या हमको अपने फॉर्म को कॉलेज में सबमिट कर, मतलब करें या फिर ना करें, ठीक है ना। तो ये आपका डाउट अभी इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। देखिए, जितने भी यहाँ पे रिन्यूअल वाले कैंडिडेट है, अभी किन्हीं भी छात्रों में जो यहाँ पे फोटो है यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। अब बहुत सारे छात्र ये सोच के परेशान है कि हम यहाँ पे क्या एक दो मतलब एक दिन दो दिन वन वीक का वेट करें, हो सकता है कि जब हम नेक्स्ट बार अपना फाइनल प्रिंट आउट निकालें तो हो सकता है कि हमारा फोटो यहाँ पे आना स्टार्ट हो जाए, ठीक है ना। तो आपको ये देख के परेशान नहीं होना, ना तो अभी आपको वेट करने की आवश्यकता है। जितने भी कैंडिडेट है रिन्यू वाले, अगर आप लोग का फाइनल प्रिंट आउट निकल जा रहा है, भले से यहाँ पे आप लोग का जो है फोटो शो नहीं कर रहा है, आप लोग जो है अपने फॉर्म को कॉलेज में सबमिट कर दीजिए, ठीक है ना। अगर आप लोग जो है ये वेट करेंगे कि वन वीक के अंदर या फिर टू वीक के अंदर हम लोग अपने फॉर्म को दोबारा यहाँ पे जांच प्रिंट के लिए निकालेंगे तो हो सकता है कि हमारा फोटो आ जाए। देखिए, यहाँ पे UP Scholarship के साइट में बहुत ज्यादा समस्या का सामना करना पड़ रहा है। और फ्रेंड, जैसा कि आप लोग को पता होगा, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो अपने फॉर्म को फिल नहीं कर पा रहे थे, we are sorry की समस्या लगातार बनी हुई थी। तो अगर आप लोग का फाइनल प्रिंट आउट निकल जा रहा है तो आप लोग जो है अपना फाइनल प्रिंट आउट निकाल लीजिए, ठीक है ना। अगर आपको जो है यहाँ पर वन, मतलब एक दिन दो दिन तीन दिन का अगर वेट करना है तो आप लोग वेट कर सकते हैं। बट मैं आप लोगों से यही कहूंगा कि अगर आप लोग का यहाँ पे फोटो शो नहीं कर रहा तो आपको उसको लेकर जो है वेट करने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग जो है यहाँ पे अपना मैनुअल फोटो लगा सकते हैं। मैनुअल फोटो का मतलब ये होता है कि अगर आपके पास जो है पासपोर्ट साइज का फोटो है तो आप लोग जो है यहाँ पे चिपका के अपने फॉर्म को कॉलेज में सबमिट कर सकते हैं, आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, ठीक है ना। क्योंकि आप लोग को पता है कि जो भी यहाँ पे डिटेल्स फिल करने हैं रिन्यूअल वाले छात्रों का, ये कॉलेज फिल करेगा। अगर आप लोग जो है यहाँ पे लेट करेंगे तो बहुत ज्यादा तादाद में छात्र जो है अपने फॉर्म को कॉलेज में सबमिट कर देंगे, तो हो सकता है कॉलेज जो है हड़बड़ी में फॉर्म फिल करते समय आप लोग के फॉर्म में यहाँ पे कुछ गलत फिल कर दे। तो इसलिए आपको जो है भीड़ का हिस्सा नहीं भरना है। अभी यहाँ पे बहुत ही कम कैंडिडेट होंगे जो अपने फॉर्म को जो है कॉलेज में सबमिट कराए होंगे या फिर अपने फॉर्म को कॉलेज लेवल से फिल करवाए होंगे। इसलिए आप लोग जाके अपने कॉलेज में बात कर लीजिए, यहाँ पे फोटो का कुछ ज्यादा इशू नहीं है, ठीक है ना। तो मैं तो आप लोगों से यही कहूंगा कि आप लोग फोटो के लिए मतलब लेके परेशान मत होइए। आप लोगों का अगर आप अगर आप लोग का फाइनल प्रिंट आउट निकल जा रहा है तो आप लोग जो है अपने फॉर्म को कॉलेज में सबमिट करके उसको फिल करा के फॉरवर्ड करा लीजिए, ओके। अगर फ्रेंड यहाँ पे हम चाहे फ्रेश वाले छात्रों की बात करें या फिर चाहे हम यहाँ पे रिन्यू वाले छात्रों की बात करें, अगर ये छात्र जो है अपने फॉर्म को फिल करने के लिए जा रहे हैं या तो फाइनल प्रिंट आउट निकालने के लिए जा रहे हैं, तो वहाँ पे जो है अभी भी वी आर सॉरी का सामना करना पड़ रहा है। तो जितने भी यहाँ पे कैंडिडेट है वी आर सॉरी का सामना कर रहे हैं उनको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ये समस्या आप में नहीं, जितने भी कैंडिडेट है ये समस्या देखने को मिल रही है। चाहे आप लोग फ्रेश के कैंडिडेट है, चाहे डिजी लॉकर वेरिफिकेशन हो गया, चाहे एनपीसीआई वेरिफिकेशन हो गया, ये समस्या आप मतलब बहुत सारे छात्रों में देखने को मिला है। और फ्रेश वाले कैंडिडेट का जो सिलेक्ट ब्रांच है, जो सिलेक्ट कोर्स है, ये भी यहाँ पे सिलेक्ट नहीं हो रहा, ठीक है ना। और रिन्यू वाले कैंडिडेट है बहुत ज्यादा कमेंट कर रहे थे कि सर हम हमारा जो है फाइनल प्रिंट आउट निकल मतलब नहीं निकल रहा है, एनपीसीआई वेरिफिकेशन नहीं हो रहा है। तो देखिए मैंने जब भी यहाँ पे रिन्यू फॉर्म को ओपन किया था या तो फॉर्म फिल किया था या फिर फाइनल प्रिंट आउट किया था, तो रिन्यू वालों का फॉर्म जो है यहाँ पे दोपहर के एक बजे से लेकर चार बजे के बीच में मैंने दो बार यहाँ पे ट्राई किया, लॉग इन भी हो जा रहा था, फाइनल प्रिंट आउट भी मतलब यहाँ पे निकल जा रहा था और हमारा फॉर्म जो है यहाँ पे एनपीसीआई वेरिफिकेशन भी हो जा रहा था। तो जितने भी रिन्यू वाले कैंडिडेट है आप लोग जो है दोपहर के एक बजे से लेकर चार बजे के बीच में ट्राई कीजिए, होपफुली आप लोग का फॉर्म यहाँ पे लॉगिन भी हो जाए, आप लोग अपने फॉर्म को यहाँ पे फिल भी कर पाए और अपना फाइनल प्रिंट आउट भी निकाल पाए, ठीक है। अब फ्रेंड बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कमेंट किए थे कि, कि मतलब सर यहाँ पे जो जनरल वाले कैंडिडेट है अगर उनका फॉर्म जो है ऑटो लॉक हो जा रहा है तो ही मान्य होगा, उनका फॉर्म कॉलेज वाले एक्सेप्ट कर रहे हैं। अगर अदर कास्ट से बिलोंग करते हैं जैसे, जैसे कि ओबीसी, माइनॉरिटी, एससी, एसटी, अगर उन छात्रों का फॉर्म जो है ऑटो लॉक हो जा रहा है तो कॉलेज वाले एक्सेप्ट भी नहीं कर रहे और उनका जो है मान्य भी नहीं हो रहा है। तो क्या ये मतलब ये बात सही है? क्योंकि उनके द्वारा बताया कि बहुत सारे यूट्यूबर जो है यही बता रहे हैं कि ओनली जनरल वाले छात्रों का फॉर्म अगर लॉक हो जा रहा है तो ही वो लोग मान्य होगा, बाकी अदर कास्ट का लॉक हो जा रहा है तो वो लोग जो है एलिजिबल नहीं होंगे स्कॉलरशिप के लिए। तो क्या मामला सही है क्या गलत है आपको जो है यहाँ पे पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा और आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी हाई हो जाएगा। जैसा कि फ्रेंड आप लोग अपने होम स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, मेरे पास यहाँ पे समाज कल्याण विभाग का एक नोटिस है जो यहाँ पे 28 जून 2024 को जारी किया गया था। ये जो नोटिस है सामान्य वर्ग के छात्रों के लिए जारी किया गया था। अब देखिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके आ जाता हूँ और यहाँ पे क्या बताया गया है, ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि फर्स्ट चरण, फर्स्ट चरण का मतलब है कि जो भी कैंडिडेट अपने फॉर्म को जो है 12 जुलाई से लेकर 16 नवंबर के बीच में अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे, ठीक है ना।
और जो भी कैंडिडेट जो है अपने फॉर्म को फाइनल प्रिंट आउट यानी कि फाइनल सबमिट करके 18 नवंबर तक अपना जो है यहाँ पे फाइनल प्रिंट आउट निकाल के 20 नवंबर 2024 तक अपने फॉर्म को जो है कॉलेज में जमा कराएंगे, उन सभी छात्रों का जो पैसा यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि बताया गया है कि 25 दिसंबर 2024 तक उनके अकाउंट में आ जाएगा। ये जो बात है यहाँ पे फ्रेश प्लस रिन्यूअल वाले छात्रों के लिए की गई है। अगर आप लोग जो है इसके बीच में अपने फॉर्म को सबमिट करते हैं, हार्ड कॉपी को कॉलेज में जमा कराते हैं, तो उन छात्रों का जो है फर्स्ट फेज में यानी कि 25 दिसंबर यानी कि मतलब दिसंबर जाते जाते उन सभी छात्रों का पैसा जो है उनके अकाउंट में आ जाएगा। बट फ्रेंड अगर आप लोग जो है जनरल कास्ट से बिलोंग करते होंगे, अगर आप लोगों ने अपने फॉर्म में जो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन 17 नवंबर से किया होगा और अपना फाइनल सबमिट जो है 31 दिसंबर के बीच में किया होगा, फाइनल प्रिंट आउट जो है 5 जनवरी को निकाला होगा और हार्ड कॉपी जो है आप लोग जो है 7 जनवरी 2025 में अपने कॉलेज में सबमिट किए होंगे, तो आप लोग जो है सेकेंड फेज के कैंडिडेट में आएंगे और आप लोग का जो पैसा है यहाँ पे 20 मार्च 2025 तक आने वाला है। ये तो बात रही जनरल वाले कैंडिडेट के लिए, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए क्या बताया गया है, मैं थोड़ा सा स्क्रॉल ऑन करके आता हूं। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि नवीनीकरण छात्र की अगली कक्षा में प्रवेश की तिथि तथा गत कक्षा का परीक्षा फल व नामांकन संख्या यानी कि इनरोलमेंट संख्या को संस्था द्वारा अंकित किया जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे मैंने आपको जो है जनरल नोटिस दिखाया, जितने भी यहाँ पे जनरल के कैंडिडेट हैं, चाहे फ्रेश होंगे चाहे रिन्यूअल होंगे, किसी भी कोर्स में अपना एडमिशन कराए होंगे, उनके लिए यहाँ पे नोटिस निकाला गया है। और उसी के मतलब नीचे जो है यहाँ पे छोटा सा एक नोट दिया गया है जो बताया गया है कि जितने भी यहाँ पे रिन्यूअल के कैंडिडेट होंगे, अगर आप लोग जो है जनरल कास्ट से बिलोंग करते होंगे तो जो आपका प्रवेश की तिथि है, गत कक्षा का परीक्षा फल है, जो आपका इनरोलमेंट नंबर है, जो आपकी फीस इत्यादि है, ये कॉलेज द्वारा जो है यहाँ पे अंकित किया जाएगा, फिल किया जाएगा, ठीक है ना। अब इसको लेके छात्र बहुत ज्यादा मतलब कंफ्यूजन में है कि जो यहाँ पे जनरल जो नोटिस निकाला गया है उसी के नीचे ये दिया गया है, तो क्या ये जनरल वाले छात्रों के लिए मान्य होगा? तो फ्रेंड ऐसा कुछ नहीं है, ये सभी छात्रों के लिए मान्य होगा। मैंने आपको जो है जनरल वाले छात्रों का नोटिस दिखाया है, ऐसे मैं आपको एस सी, एस टी और ओबीसी वाले छात्रों का भी नोटिस मैं आपको दिखा देता हूं। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग जो है देख सकते हैं मेरे पास एक और जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा जारी किया गया एक नोटिस है। यहाँ पे आप लोग जो है देख पा रहे होंगे नोटिस जो है अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति वाले छात्रों के लिए बताया गया है, यानी कि एससी और एसटी वाले छात्रों के लिए बात की गई है। ये नोटिस जो है 28 जून 2024 को निकाला गया था। अब देखिए मैं अगर यहाँ पे स्क्रॉल ऑन करके नीचे आता हूँ तो यहाँ पे आप लोग का फॉर्म जो है तीन फेज में फिल होगा और तीन फेज में आप लोग का जो है पैसा आप लोग के अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। अगर आप लोग जो है एससी और एसटी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, चाहे फ्रेश होंगे चाहे रिन्यूअल होंगे, अगर आप लोग जो है अपने फॉर्म को जो है ऑनलाइन आवेदन 12 जुलाई से लेकर 16 नवंबर के बीच में करते हैं, अगर आप लोग जो है फाइनल प्रिंट आउट 18 नवंबर को निकालते हैं और अपनी हार्ड कॉपी को जो है 20 नवंबर में अपने कॉलेज में जमा करते हैं, तो आप लोग का जो पैसा है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि 25 दिसंबर तक आप लोग का पैसा आप लोग के अकाउंट में आ जाएगा। बट अगर आप लोग जो है अपने फॉर्म को सेकंड फेज में यहाँ पे अप्लाई करेंगे, सेकंड फ़ेज़ का मतलब होता है कि अगर आप लोग अपने फॉर्म को सत्रह नवंबर से लेकर इकतीस दिसंबर के बीच में जो है ऑनलाइन आवेदन करेंगे और फाइनल प्रिंट आउट को तीन जनवरी 2025 तक निकालेंगे और अपनी हार्ड कॉपी को जो है कॉलेज में सात जनवरी 2025 तक जमा करेंगे, तो जो आप लोग का पैसा है यहाँ पे मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। आप लोग का जो पैसा है यहाँ पे 20 मार्च 2025 तक आप लोग के अकाउंट में आएगा, ठीक है ना। अगर फ्रेंड आप लोग एससी और एसटी कास्ट से बिलोंग करते हैं, अगर आप लोगों ने अपने फॉर्म को 1 जनवरी से लेकर 31 मार्च के बीच में यहाँ पे फिल किया है और 3 अप्रैल तक उसको जो है प्रिंट आउट निकाला है और 8 अप्रैल 2025 तक अपनी हार्ड कॉपी को कॉलेज में सबमिट किया है, तो जितने भी यहाँ पे एससी और एसटी वाले कैंडिडेट है ये थर्ड फ़ेज़ में आएंगे और उन सभी छात्रों का पैसा जो है यहाँ पे इक्कीस जून दो हज़ार पच्चीस तक उनके अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा, ठीक है ना। ये एससी और एसटी वाले छात्रों का नोटिस था। और यहाँ पे मैं आपको जो है स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा दिखा देता हूं नीचे, यहाँ पे आप लोग जो है सेकंड नंबर पे देख पा रहे होंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग जो है सेकंड नंबर पे देख पा रहे होंगे लिखा हुआ है कि नवीनीकरण छात्र यानी मतलब रिन्यूअल के छात्र अगली कक्षा में प्रवेश की तिथि, गत कक्षा का परीक्षा फल व नामांकन संख्या यानी कि इनरोलमेंट नंबर संस्था द्वारा अंकित किया जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे एससी और एसटी वाले छात्रों के लिए भी साफ साफ मेंशन किया गया है कि अगर आप लोग जो है यहाँ पे रिन्यूअल के कैंडिडेट है तो आप लोग का जो यहाँ पे प्रवेश की तिथि है, गत कक्षा का परीक्षा फल है और नामांकन संख्या यानी कि इनरोलमेंट नंबर है, जो फीस इत्यादि है, इसको जो है संस्था द्वारा यानी कि आपके कॉलेज द्वारा अंकित किया जाएगा। तो यहाँ पे फ्रेंड मैंने आपको जनरल और एससी और एसटी वाले छात्रों का जो कंफ्यूजन था यहाँ पे क्लियर कर दिया है। और यहाँ पे मैं आपको जो है अगर आप ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते हैं तो ओबीसी वाला भी आपको जो है नोटिस आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग जो है देख सकते हैं अपने होम स्क्रीन पे यहाँ पे लिखा हुआ कि अन्य पिछड़ा वर्ग यानी कि ओबीसी वाले छात्रों के लिए बात किया गया है। ये जो नोटिस समाज कल्याण विभाग के द्वारा जारी किया गया था ये बारह सात दो हजार चौबीस को जारी किया गया था, ठीक है ना। अब यहाँ पे अगर आप लोग जो है नोटिस में देखेंगे तो यहाँ पे भी मतलब नोटिस में बताया गया है कि अगर आप लोग जो है फर्स्ट फेज में अपना फॉर्म यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो आप लोग का पैसा जो है फर्स्ट फेज में आएगा। अगर आप लोग जो है सेकंड फेज में अपना फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आप लोग का पैसा जो है सेकंड फेज में आएगा। यहाँ पे नौ दस के लिए बातें किया जा रहा है, बट अगर यहाँ पे ओबीसी वाले छात्रों के लिए बातें किया जा रहा है तो तो चाहे आप नौ दस में अपना स्टडी कर रहे होंगे, चाहे ग्यारह बारह में अपना स्टडी कर रहे होंगे, चाहे UG PG diploma B pharma D pharma everything A to Z किसी भी कोर्स में आप लोग जो है अपना एडमिशन कराए होंगे, अगर ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते होंगे तो ये जो रूल और रेगुलेशन है आप लोग पे मतलब आप लोगों पे भी यहाँ पे फॉलो होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फर्स्ट नंबर में क्या लिखा हुआ है कि कक्षा दस में अध्ययनरत नवीनीकरण, ठीक है ना, यहाँ पे रिन्यूअल के छात्रों हेतु संस्था स्तर से यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे भी बातें किया गया है कि संस्था स्तर से केवल 10 में मतलब प्रवेश की तिथि और गत कक्षा 9 का परीक्षाफल अंकित करते हुए आवेदन ऑनलाइन अग्रसारित किया जाएगा, ठीक है ना।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे मैं आपको जो है 9-10 का नोटिस दिखा रहा हूँ और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, अगर आप लोग कक्षा 10 में अपना एडमिशन कराए होंगे, ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, तो यहाँ पे भी साफ साफ बताया गया है कि संस्था स्तर से जो आप लोग की प्रवेश तिथि है, जो आप लोग का जो गत वर्ष का परीक्षा फल है, जो आप लोग की फीस है, ये संस्था द्वारा जो है फिल कराना होगा, ठीक है ना। तो फ्रेंड यहाँ पे मैंने आप लोग को जो है नोटिस के माध्यम से बता दिया है और इससे आपको जो है आइडिया लग गया होगा और आप लोग का जो कंफ्यूजन है यहाँ पे क्लियर हो गया होगा कि आप लोग अगर रिन्यूअल कास्ट से मतलब रिन्यूअल के कैंडिडेट होंगे, ठीक है ना, तो आप किसी भी कास्ट से अगर बिलोंग करते होंगे, अगर आप लोग का फॉर्म जो है ऑटो सबमिट हो गया है, ऑटो लॉक हो गया है, तो ये कोई एरर नहीं है, ये गवर्नमेंट के द्वारा रूल रेगुलेशन चेंज किया गया है। जितने भी कैंडिडेट जो है रिन्यूअल के होंगे, आप लोग का फॉर्म जो है यहाँ पे गत वर्ष का परीक्षा फल, जो गत वर्ष का जो यहाँ पे आप लोग का अंक है, जो आप लोग की गत वर्ष की मतलब एडमिशन जो है कब आप लोगों ने एडमिशन लिया है, जो इनरोलमेंट नंबर, जो फीस है, ये कॉलेज स्तर से आपको फिल कराना होगा, ठीक है ना। और यहाँ पे मैंने आप लोग को ये भी यहाँ पे क्लियर कर दिया है कि अगर आप लोगों ने अपना फर्स्ट फेज में अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल किया, फाइनल सबमिट किया, जितनी ही जल्दी आप लोग अपने फॉर्म को फिल करेंगे, फाइनल सबमिट करेंगे, हार्ड कॉपी को कॉलेज से फॉरवर्ड कराएंगे, उतनी ही जल्दी आप लोग का पैसा आप लोग के अकाउंट में आ जाएगा। ओके, अब फ्रेंड यहाँ पे हम बात करने वाले हैं इनकम और कास्ट सर्टिफिकेट को लेके। बहुत सारे मतलब कैंडिडेट ऐसे हैं जो रिन्यूअल के हैं, ठीक है ना। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करने वाले हैं रिन्यूअल वाले कैंडिडेट के लिए। अगर आप लोग जो है रिन्यूअल से बिलोंग करते होंगे, अगर आपका जो है इनकम और कास्ट सर्टिफिकेट जो है यहाँ पे एक्सपायर होने वाला है, अगर आप लोग सोच रहे हैं कि मैं अपना जो है यहाँ पे नया मतलब न्यू इनकम सर्टिफिकेट या फिर कास्ट सर्टिफिकेट लगा दूं तो क्या हमारा सही होगा। जितने भी यहाँ पे रिन्यूअल वाले कैंडिडेट है, अगर आप लोगों ने अपना यहाँ पे फ्रेश फॉर्म जब भी फिल किया होगा, जो आप लोगों ने इनकम सर्टिफिकेट अपना लगाया होगा या तो जो भी कास्ट सर्टिफिकेट आप लोगों ने अपना लगाया होगा, वही कास्ट सर्टिफिकेट आप लोग का मान्य होगा। चाहे भले से आप लोग का इनकम या फिर कास्ट सर्टिफिकेट एक्सपायर हो चुका होगा, आपको उससे कुछ भी लेना देना नहीं है, वही आप लोग इनकम और सर्टिफिकेट लगाएंगे। अगर आप लोगों ने अपना न्यू यहाँ पे इनकम या फिर कास्ट सर्टिफिकेट कॉलेज में सबमिट किया तो आप लोग का फॉर्म आने वाले समय में रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो जो आप लोगों ने फ्रेश फॉर्म फिल करते समय इनकम सर्टिफिकेट या फिर कास्ट सर्टिफिकेट लगाया था, चाहे भले से अपने ही नाम का यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट लगाया होगा, तो आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट नहीं होने वाला है। आपका वही इनकम सर्टिफिकेट कास्ट सर्टिफिकेट रहना चाहिए जो आप लोगों ने फ्रेश फॉर्म फिल करते समय लगाया था। ओके, बाकी फ्रेंड बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो यहाँ पे पूछ रहे थे कि सर हमको जो है किस किस डॉक्यूमेंट की यहाँ पे आवश्यकता पड़ेगी, क्या क्या हमको जो है यहाँ पे डॉक्यूमेंट सबमिट कराना होगा। तो मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ post matric other than inter के जितने भी कैंडिडेट होंगे उनको जो है क्या क्या यहाँ पे डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी। आप लोग जो है यहाँ पे टेंथ की मार्कशीट की फोटोकॉपी, ट्वेल्थ की मार्कशीट की फोटोकॉपी, ठीक है ना, अपना आधार कार्ड की फोटोकॉपी, आप लोग जो अपना एडमिशन कराए होंगे उसकी फीस रसीद, ठीक है ना, और आपका जो यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट है, जो आप लोग का यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट है, इसको भी अपने कॉलेज में सबमिट कराना होगा। और फ्रेंड जो आप लोगों ने फाइनल प्रिंट आउट करते समय जो आप लोग का फाइनल प्रिंट निकाला था उसको भी आपको निकाल लेना होगा, ठीक है ना। और आप लोग का जो प्रीवियस ईयर का जो मार्कशीट होगा, जो आप लोगों ने गत वर्ष में पास करके मतलब नेक्स्ट ईयर में अपना एडमिशन करा होगा, उसकी फोटोकॉपी आपको जो है दो दो प्रति में लगा लेनी है और अपने कॉलेज में सबमिट कर देना है। बाकी आप लोग जो है एक बार अपने कॉलेज से इंक्वायरी कर लीजिएगा कि क्या क्या हमको मतलब मतलब डॉक्यूमेंट को सबमिट करना होगा, ठीक है। तो फ्रेंड ये रहे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन में भी आपका जितना भी डाउट था मैंने इस वीडियो में क्लियर कर दिया है। अगर इसके अलावा कुछ डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पसंद आई होगी लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.